Hi friend, welcome to Diksya K&C. So friend, आज आज मैं फिर से इस टाइप का table cloth बनाने जा रही हूँ जो कि मैंने फर्स्ट भी आपको दिखाया था। आज मैं सोच रही हूँ शुरू से लेकर एंड तक आपको कैसे बनाना है दिखाऊंगी। मैंने इससे आगे स्टेप बाय स्टेप दिखाया था, आज मैंने उसी table cloth को फुल वीडियो में लेके आया है, ठीक है। तो फर्स्ट मैंने लिटिल फिंगर में तीन बार यार्न को लपेट लिया और फिर इसे अब हम यहाँ से फोर चेन बना बना के फ्लावर बनाने के लिए स्टार्ट करेंगे। तो एक चेन हो गया, अब और एक और दो और फोर, फोर चेन हो गया। अब हम यहाँ से वन डबल क्रोशेट बनाते हुए जाएंगे। एट डबल क्रोशेट बनाना है इसे राउंड में टोटल हम एट डबल क्रोशेट बनाएंगे। यार्न ओवर और एक double crochet, three double crochet हो गया। अब इस राउंड में और फाइव डबल क्रोशेट बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पर सेवन डबल क्रोशेट बना लिया, one two three four five six seven. अब यहाँ पर हम और एक चेन वन बना के और एक डबल क्रोशेट बनाएंगे। टोटल हो गया eight double crochet chain one. अब यहाँ पर जॉइंट करना है, ध्यान रहे आपको इसे एट डबल क्रोशेट ही बनाना है और स्क्वायर में फ्लावर आए उसका खास आपको ध्यान रखनी है। चेन वन जहाँ पर हमने चेन वन वन करके बनाया था उसी में से अब हम इस तरह से फिर से थ्री डबल क्रोशेट बनाएंगे। थ्री हो गया, यार्न ओवर और एक डबल क्रोशेट, उसी चेन में से फिर से और एक डबल क्रोशेट। यहाँ पर टोटल थ्री डबल क्रोशेट हो गया एक चेन में, ठीक है, ये हो गया। अब इसी तरह से टोटल और ओवर एट डबल क्रोशेट बनाएंगे। इसी तरह से वन चेन में थ्री डबल क्रोशेट बनानी है। तो यहाँ पर मैंने सेवन डबल क्रोशेट बना लिया। अब और एक लास्ट एट डबल क्रोशेट बनाना है। मैंने वीडियो को थोड़ा सा स्पीड रखा है ताकि आप देखने में बोर ना हो। आपको अच्छे से समझ नहीं आया तो प्लीज़ कमेंट करें, मैं आपको स्लो करके भी और मैं अच्छे से फिर से बताने की कोशिश करूँगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा यार्न छोटा कर लिया था, इसीलिए थोड़ा दिक्कत हो रहा था। कोई नहीं, मैंने टू फ्लावर ऐसे कंप्लीट कर लिया। ऐसे ही करके फर्स्ट हमें फ्लावर कंप्लीट कर लेना ही कर लेना है। अब हम यहाँ पर इस फ्लावर को जॉइन करेंगे। यहाँ पर मैंने आपको दिखाने के लिए टू छोड़ा है और तो मैंने कर लिया है। इसे आप स्टार्ट से लेकर मैंने कैसे बनाया है देखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप मेरे डिस्क्रिप्शन में आप चेक कीजिए, मैं उसकी लिंक दूंगी या फिर आपको आई बटन बटन में भी उसके लिंक मिल जाएगा। वहाँ पर आप जो ऊपर दिख रहा है वहाँ से आपको टैप करने से भी आप आपको मिल जाएगा। तो मैंने यहाँ पर बुन लिया था। अब इसे यहाँ पर जॉइंट करना है। कैसे जॉइंट करना है अच्छे से देखिएगा। मैंने थ्री चेन कर लिया। अब यहाँ पर जो हमने एक एक चेन बनाया था उसी में से अब हम फिर से थ्री डबल क्रोशेट बनाएंगे। ये हुआ two three, three double crochet बना लिया। अब चेन वन बनाना है।
यहाँ पर मैंने लास्ट टू फ्लावर ही छोड़ा था, लास्ट एंड का है ये।
अब दूसरे यहाँ पर इसमें इसे जॉइंट करेंगे।
फर्स्ट का देखना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके देख लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर ज्वाइंट कर लिया इस तरह से जैसे मैंने कर करा है। आप देखिए अच्छे से, आप चाहे तो रिवाइज करके भी देख सकते हैं। तो टू हो गया, अब वन डबल क्रोशेट, ये हुआ थ्री, थ्री डबल क्रोशेट बना लिया।
अब थ्री डबल क्रोशेट
बनाने के बाद चेन वन, अब इसे यहाँ पर एक बार इस तरह से बुनेंगे, ठीक है। इसमें बुन लिया। अब फिर से नेक्स्ट में, नेक्स्ट में बनाने के लिए टू चेन बनाना है और फिर यहाँ इस वाले में ऐसे करके क्रोशेट फर्स्ट लगा के ऐसे करके जॉइंट कर लेंगे, ठीक है। अब जॉइंट हो गया, चेन वन बना के फिर से chain two, sorry chain one नहीं चेन टू।
अब यहाँ से
अब यार्न ओवर और दूसरे में से दूसरे जहाँ पर हमने चेन बनाया था वहाँ से तीन ऐसे करके डबल क्रोशेट बनाएंगे। ऑल ओवर में जहाँ पर भी तीन डबल क्रोशेट बना रही हूँ, ध्यान दिया होगा आपने। तो तीन डबल क्रोशेट हो गया। अब इसे यहाँ पर बीच में से ऐसे करके यहाँ पर जॉइंट करेंगे, चेन वन अगेन। अब हम फिर से नेक्स्ट चेन में से थ्री डबल क्रोशेट बनाएंगे। इसी तरह से ये हो गया वन टू और one three, three double crochet बना लिया। चेन अब यहाँ पर थ्री बना के इसमें से ये लास्ट वाले यहाँ पर ऐसे करके जॉइंट कर लेना है। जॉइंट हो गया। अब यहाँ से अब हम सेवन चेन बना के इसमें से और एक डबल क्रोशेट बनाएंगे। One two three four five six और वन सेवन हो गया सेवन। वहाँ पर लास्ट वन था तो यहाँ पर फिर से आ, थ्री डबल क्रोशेट बनाएंगे। वन टू और last one three, chain, chain one. अब यहाँ से फिर से हम आ, सेवन चेन बनाएंगे। One two three four five six seven, seven chain हो गया। यार्न ओवर और यहाँ पर दूसरे चेन में से फिर से थ्री डबल क्रोशेट बनाएंगे। Yarn over one double crochet, फिर yarn over two double crochet, फिर से यार्न ओवर डबल क्रोशेट हो गया। अब यहाँ पर हम फोर चेन बनाएंगे, फिर से चेन वन, सॉरी फिर से चेन वन और फिर यहाँ पर ऐसे ही करके थ्री डबल क्रोशेट बनाएंगे। उसके बाद ही चेन फोर बना के वहाँ पर हमें ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। चेन फोर बना के अब यहाँ पर ज्वाइन करेंगे इस तरह से, ऐसे करके हो गया ज्वाइन। अब ये इस तरह से कंप्लीट हो जाता है।
वन फ्लावर जॉइंट हो गया। अब दूसरे फ्लावर जॉइंट करने के लिए ऐसे करके हमें तीन तीन चेन बना के यहाँ पर इस तरह से ऐसे करके इसे जॉइंट करते हुए लास्ट तक जाना है। फिर और एक फ्लावर यहाँ पर हम जॉइंट करेंगे बाद में। ऐसे करके तीन बनाया और फिर से ते-, तीन चेन बना के अब यहाँ पर जहाँ पर कंफर्टेबल हो जाता है वहाँ पर इसी तरह से बनाते हुए लास्ट में आना है। और एक बार three chain, one two three, three chain बनाया। अब ऐसे करके अब यहाँ पर एक बार फिर से लास्ट में यहाँ पर फिर से थ्री चेन बना के और एक फ्लावर जॉइंट करेंगे। हो गया वन टू थ्री। अब इस वाले फ्लावर को हम यहाँ पर जॉइंट करेंगे। ऐसे करके थ्री फ्लावर बना, थ्री डबल क्रोशेट बनाना है। यार्न ओवर यहाँ पर जहाँ पर हमने चेन बनाया था आगे जिस तरह से बनाए थे उसी तरह से फिर से यहाँ पर थ्री डबल क्रोशेट बना के इसे इस साइड आना है, राइट साइड में टू और एक लास्ट थ्री, थ्री चेन बनाया और फिर, अ, थ्री डबल क्रोशेट बनाने के बाद वन चेन और यहाँ पर इसे अब जॉइंट करेंगे। चेन वन हो गया जॉइंट, फिर से यार्न ओवर और फिर से नेक्स्ट वाले में इसी तरह से जैसे हमने आगे बनाया उसी तरह से थ्री डबल क्रोशेट बनाएंगे। टू और वन थ्री हो गया थ्री, चेन टू टू। अब यहाँ पर इस तरह से इसे फिर से यहाँ से चेन वन बनाएंगे। दूसरे में से फिर से थ्री चेन टू बना के थ्री डबल क्रोशेट बनाएंगे। इसमें थ्री चेन हो गया। अब यह chain one three double crochet chain one. अब यहाँ पर इसके सेंटर में दो ऐसे थ्री डबल क्रोशेट के सेंटर में इस तरह से फिर से चेन वन बनाएंगे। फिर यहाँ पर दूसरे में से दूसरे ये जो फ्लावर है इसमें से फिर से थ्री डबल क्रोशेट बनाएंगे। इसी तरह से फ्लावर जॉइंट करते हुए जाता है और जाना भी है। अब हो गया three double crochet chain two. अब लास्ट में यहाँ पर इसे जॉइंट करेंगे। अब सेवन चेन, अब सेवन चेन हो गया। अब हम यहाँ पर फिर से जैसे हमने बनाते आ रहे हैं उसी तरह से थ्री डबल क्रोशेट बनाएंगे इसी तरह का। अब यहाँ पर और यहाँ पर बनाएंगे।
अब सेवन चेन हो गया, यार्न ओवर, फिर से यहाँ पर थ्री डबल क्रोशेट बनाएंगे। वन, यार्न ओवर, टू और one, three, three double crochet हो गया, चेन वन। अब फिर से नेक्स्ट वाले में फिर से थ्री डबल क्रोशेट बनाएंगे, यार्न ओवर, यहाँ पर थ्री डबल क्रोशेट बनाएंगे, सेम प्रोसेस। थ्री हो गया, थ्री। अब चेन थ्री, फोर, लास्ट में हमें फोर बनानी है, फोर या फिर थ्री जैसे एडजस्ट होता है देख के हमें बना लेना है। अब इसे यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर इसे जॉइंट करेंगे, इस टाइप का जहाँ है यहाँ से इसे जॉइंट करेंगे। हो गया जॉइंट, ये भी जॉइंट हो गया, इस तरह से जॉइंट होता है। अब यहाँ पर हम एक टाइट नॉट लगा के यार्न कट कर लेंगे। फाइनली गाइस मैंने एक table cloth कंप्लीट कर लिया। अब यहाँ पर इस टाइप, टाइप का जो हमने ये बनाया है उसी टाइप से यहाँ पर बना के लगाएंगे। फर्स्ट ऐसे फिंगर में, फोर फिंगर में मैंने फिंगर को थोड़ा सा ऐसे करके रखा है और यहाँ पर हमें सेवन बार यार्न लपेट के इस तरह का बनाना है, जो है थोड़ा सा लंबा आए और अच्छा लगे, इसीलिए ये हमें लगाना है। इसके थोड़ा सा डेकोरेट टाइप्स करने के लिए अच्छा लगता है देखने में। फिडेल टाइप, फिडेल बेसिकली नहीं है, उसे नहीं बोल सकते। इस टाइप का क्या बोलते हैं आप लोग, हम झुमका बोलते हैं। इस टाइप का यहाँ पर बनाएंगे, इसे लगाएंगे। मैंने ऑलरेडी सब तो लगा लिया, बस मैंने दो, एक दो ही लगाना है। अब मैं ये लगा के फिर कट करके कैसा table cover क्लॉथ आया है आपको फाइनल लुक दिखाऊंगी, ठीक है। तो इसे इस तरह से लगा के यहाँ पर इसे टाइट करके इसे बांध लेंगे। तो friend finally table cloth complete हो गया। देखिए इस टाइप से आया है, देखिए कितना बढ़िया सुंदर बन के आया है। जो हम एक प्रोजेक्ट कंप्लीट करके जो हमें खुशी मिलती है उसकी तुलना हमें, हमें कोई से किसी से कर नहीं सकते, बहुत खुशी लगता है। तो जैसा भी है आप लोग मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। अगर यहाँ पर कोई आपको कोई मिसिंग लगा या फिर कुछ लगा आपको भी बनाना है, समझ नहीं आया तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching, bye bye.